नमस्तार में इस भुवारिया देख रहे हैं वेव इंडिया निउज में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ अभी इस चुनावी दंगल में सभी लोग अपनी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और सब लोग अपने अपने दम खम पे अलेक्शन जीतने की कोशिस कर रहे हैं जनता का आशिरवाद जनता की दुआएं किसके साथ आती हैं यो यह बारत आरी को पता चलेगा लेकिन आईसे ही एक सभापती के उमिदवार से मैं आप लोगों को रूबरू कराना चाहता हूँ मैं आपका शुब नाम रीमा देवी यह आप रीमा देवी हैं आप किस चीज के लिए अलेक्शन लड़ रहे हैं आप शाभापती नगर परिशद राम नगर के शाभापती के लिए अलेक्शन लड़ रहे हैं चुकर यह महिला रेक्षी सिट है इसलिए आपको बाहर आना पड़ रहा है चलिए बहुत अच्छी बात है कि आप अलेक्शन लड़ है जनता का शिरवाद आपको मिले और आप विजयी बने जी सर आपका शिब नाम स्री राम नारायन सागोण स्री राम नारायन सागोण जी आप परतिनीधी हैं रीमा देवी के आप परतिनीधित करना है बहुत अच्छी बात है आप एक सिंपल आदमी है थोड़ा सा फिजकली डिस्टर्ब भी है लेकिन क्या जोश है क्या जजबा है क्या मकसद है कि आप लोगों की सेवा के लिए अलक्शन लड़ रहा है जी जी राम नागर में जो समास्या है नागर परिशद में वह हमसे देखा नहीं गया और नई गठन हो रही है पहली बार जो है सरकार महिलाओं को यह मौका दे रही है और हमको लग रहा है कि राम नागर में यह बदलाव जरूरी है और जितनी भी समस्या है वो निशित है कि बदलाव होगा हम लोग पती पत्नी जनता के बीच माता बहनों और गारजी और बुद्धु जीवू के बीच पहुंच रहे हैं और अपनी बात रख रहे हमें लग रहा है कि अपकी पड़ी निशित जनता जो है और अब की बार अब उतर चाप की सरकार आएगी और जनता का जो भी समस्या है पूरा के पूरा हम लोग दोनों ब्यक्ति मिलकर एकदम समस्या को दूर करेंगे रामनगर में जो भरस्टाचार है जितनी भी समस्या जन समस्या उसको हम लोग एकदम संकल्पित है कि पूरा करेंगे रामनगर दिख रहे हैं न्याहीत है यहां आप से ने को marketing में० आप इन है को आप सब्सक्राMaster पूर्म में अपना एंजियो भी चलता है युवा सकती सेवा संस्थान और मैं लगभग दस बरस के था तो आप से दुकंदारी और समाज की सेवा करते रहें जस साल के उमर से आप समाज सेवा कर रहे हैं जो आपको याद हो जी एक बार वेतिया में हमारोन अंसन किये थे पेंशन के लिए दिव्यांग और युवा बर्ग के पढ़े लिखो के लिए जो कि उस टाइमें हम अंसन किये थे समड़ाले गेट पर बड़ी कटनाईया जहलना पड़ा फिर भी बीजाय हम ही लोग को हुआ सरकार जो है हमारी मांगों को पुरा किया 200 से 400 पेंशन किया तीन हजार का मांग था और युवाओं को पहली बार हमारे एजेंडा में सरकार सामिल किया कि बेरुजगारी भटा दिया जाएगा बहुत अच्छी बात है संगर्ष चाता है रोने वाला ही गाता आपने संगर्ष किया आप लोगों को विजय दिलाए अच्छा यह पता है नगर परीशत में नलजल योजना आया बहुत सारी नली गली सड़कें यह सब का कुछ ना कुछ लोगों का फीटबाइक यह मिला के खराब है अब नलजल के बारे में हमारे माननी नितिश कुमार जी का अभियान चला है उनका अपना यह है उसमें का कहेंगे चुनाव का समय है उस पर कोई टिपड़ी नहीं करेंगे जनता मौका देगी सभी का सुधार किया जाएगा अब हम लोग अपने वाड में जनता के बीच माता बानों के बीच काम नहीं करेंगे शिस्टम है दोसरे को लाएंगे बागमान का भी ऐसे है लोग करना चाहते है अच्छी बात है इसलिए आप इनको सपोर्ट कर रहे हैं छली अच्छी बात है वह बहुत अच्छा बाद आपका नाम स्मिलाल साजी आपका क्या उपनियन ही निया है कि देखिए आप राम नमर में कहीं भी निकलिएगा तो ना शड़के ना भीजली है ना खंबा लटका हुआ उस पर कोई विजली बॉल्ब इतना बड़ा घड़ा उसी में आपको जानारी सबसे पहले मंदिर जाने का और मस्ती जाने का रास्ता है सब्सक्राइब करता हूँ कमाना खाना खाने जाने कमानते खाते तो सब लोग हैं गरीब सब लोग हैं आप कोई समस्या है या सब कुछ ठीक ठाक है बजार में हम तो आज है कॉल नहीं रहेंगे आप आज हम है कल नहीं रहेंगे यह तो मौत जिसकी आगी हो चला जाएगा हम रोड पर आज ही रहें अकल नहीं रहेंगे यह तो हम लोग मांग करते हैं अस्ताई मिलने वाला बहुत पहले एक आवाज आई थी लोगों की तरफ से के सबजी मार्केट के लिए नगर परिशत कोई जगे इंतराम करें और आप लोगों को अस्ताई वहां से यह हो यह आ यह संखेप में आपका कहाना चाहेंगे क्या संदेश देना चाहेंगे जनता से निवेदन करेंगे कि अपकी बार भरस्टाचारियों को छोड़े नहीं समय आ चुका है निड़ाय का और यह जो अभी का दोर गुजर रहा है अभी नहीं तो कभी नहीं पांच साल तक ले जन अच्छाप को ही जीता है हम संकल्पित है क्योंकि सारी समस्याओं का निदान करेंगे घर घर जाके करेंगे और बाकी जो है आपसे छमा चाहते हैं फिर हम मिलेंगे इनका कहाना है कि लम्हों ने खता किया सदियों ने सजा पाई थोली सी गलती लंबे दिन तक हमें जहलना पढ़ सकता है मैं मुझी बूला